है कि है लोगा इस वागत है आपका हमारे नए यूटूब चैनल में जैसे कि हम लोग पढ़ रहे थे अभी तक हमारा पिछला टॉपिक अभी टैक्स आफ कंप्यूटर कंप्लीट हुआ था और हमारा अगला निव टॉपिक में आपको पढ़ाने जा रहा हूं आप लोगों मै आपको पढ़ा रहा हूं जिन चीजों में आपको प्रेट की जरुट नहीं पढ़ेगी उन पर मैं आपको ट्री तो हमारे साथ बने रही है हर एक वीडियो को सब्सक्राइब और जब आप यह वाला वीडियो देख रहे हो तो उससे पहले हमारे पिछली वीडियो स्कॉर द प्रेट जरूर देखें प्रेट से आपको समझ वाज जाएगा किस तरीके से हमें कैसे कैसे क्या टॉपिक पढ़ना है और सबसे पहला क्या टॉपिक होता है तो आज का हमारा टॉपिक का नाम है मैं आपको टॉपिक का नाम बता देए हूं पिछला टॉपिक हमारा था आइशन कोफं जेऊ मेरा अगला थो खूक आज जिस टॉपिक बहूं बात करेंगी वह मार है टॉपिक हैं जनलिशन ऑफ भ्युनर तो इस zurückना बात करने वाले हम तो समझते हैं है जनलिशन अब कॉंप्यूर्स के शिष्टम किया समझें जनलेशन हम पूंप्यूटर में हम तोंगें से भी तन इसलिए सब्सक्राइब याक तो फबादल आराम से ब spy होता है और ज değil किया जाता है किस दरीकि ihrem को किया जाता है मैं कैसे याद करना है कि यह सारी चीज़ों को हमें देखना पड़ेगा ठीक है एक सेकंड सर तो कुछ जनेरेशन हमारी कुछ इस प्रकार होती है तो सबसे पहली हमारी फर्स जनेरेशन के बारे में समझते हैं कि हमारी पहली जनेरेशन क्या है तो नमबर एक जर्शन जर्शन जलेशन जो है वह कि से हिसाब से बाटे गई है कि ऐसा क्या है टॉट अ कोुछ सपया जर्ट कर एक फुछ स्वहीं निशन एक उने उसको इनको जर्रैशन बोल दिया गया तो उसको भी हम बात करते तो आराम से ऊससे पहले मात करते एंड जो सभी टिरेशन में यूजो सबसे पहली जौत कम्रिक भी य pension में जो यूज किया जाता है तैसे आम ज्लोग यानते यूज कर यूज कि या उसमें यूश किया गया था वयक्यूम ट्यू तो तो यूज किया था वयक्यूमटूब यूज किया घगा था जैसे ऑंचिस्ट अब लोह कंशाल टे एंउ पासला था समय प्रशेसन नातों गोडे कंशिव देद Понवान सटो चाहून ततप ये इसका configuration रहा तक अब सायस में क्या हो तो first generation के computer size में एक hall जतने बड़े होते थे एक अिम्रे जतने बड़े होते थे और इनमें में आती थी ज्यादा घण होते तो काफी बड़े साइज में ठीक Zhong अगला जने शेनटा हम साबात करते सेकन जनेशन कबारे में कि बीड 놀is लेकंड जनेशन का क्या है तो सेट है थे बात करते हैं हम जनेशन के यह था हुआ है इस परश दर्सक्तट से पहले घंप्रड़ आया था jSU रषडे नहींट कीम् ट्व остан और सेकंड जनेशन में वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर यूजो किया था यूजो किया गया था और इसको यह यूज किया गया था वैक्यम टूब यूज की जगह है टांजिश्टा यूज किया गया था ठीक है अब इससे हुआ कि इसकी कुछ इस्पीड बढ़ गी इस्पीड बढ़ने का साइस थोड़ा सा कम हो गया पहले हो जितना बढ़ा था अफर एक टेविल जितना बढ़ा हो गया टेविल समझते है जैसे जितने बढ़ा है टेविल में लोग खाना खाते है बैठकें के डानिंग डेबल टेविल टैनिस इस तरी चल की मेंजा शुक्छ चुटी में मेंज हो गांबी जिसले में जितने चौँस्टा, मटे में में चो जाती है ऑक जो साइज तक पर कितना बढ़ ले नेमिशन आने के बाद साथ साथ में इनको कहीं भी ले जा सकते दें और उर्जागी भी कम खपत होने लेगे इसलिए वेक्यूम टुबी एका किसका यूज किया जाने लगा ट्रांजिश्टर का ठीक है अगले जनेशन के बारे मां आप पढ़ते हैं कि अगले जनेशन क्या है अगले ज से लोगे जाए ज कम्प्यूटर है थे उसमें सिस्टम कुछ तरीकी का था कि जो सम्टन से के ना हटा और से हाटा कर कर तर जनेशनमें इसकी जगह पर आइसी यूज किया गया आइजी मतलब इंटीग्रेटर द तरकीट किसका जैने लगा मतलब निर्ट सर्कृट कर लगा निया लेकिन आज कुछ करणका में परती ही सरकृट का प्रियोग किया जाता गया और इंटीगेटी सरकेट के साथ साथ इनकी जो डेट रही थी वह रही थी 1965 से लेकर 1974 अब याज रखें यह चीज आपको अलग-अलग किताबों में अलग-अलग देखने को डेट मिल सकती है ज़रूर नहीं आपको किसी किताब में मिलेगे किसी में 1945 बस ऐसा है कि वह कुछ एवरेज की अभी तक हर किताब में कुछ किताबों मैंने देखा 1945 एक एवरेज दिया गया है इस बात को समझ के चलना इसलिए आज तक किसी भी कुछ जिवी एक्जाम में ये को भी कुछन नहीं आया है कि फर्ट जनरेशन की डेड़ बताईए कब से कब तक यह कभी कुछ नहीं पूछा गया क्यों क्योंकि एवरेज के लिए डेड़ नहीं दी गई है तब बात करते हैं फॉर्थ जनरेशन के इसलिए तक अनिवर आया था मतलब की जो हम आज हैंसाली। चॉर्स कर रहे हैं ठीक half säga honest क्या सब्सक्राइब तो Скहते हैं उसे प समझा रहा है इस ले टेड़ है इसमें बश्यू यूज किया गया था कि Greece a Deer आई प्रोसेसर मतलब कि इसमें तरीके से प्रोसेसर यूज किया गया था और प्रोसेसर में क्या सिच्टम रखा गया था यह एक और यह टेकनोलिजी को प्रोंसेसर्लाश factor साँत का कैसा यहां पर है वेरी लार्ज किश्केल इंटीगरेशन यह क्या है ब्लाज स्केल इंटीगरेशन सब्सक्राइप स्मय है में बैलारी यह झाल इंटीगरेशन इनफमände यह पर एमनेश्द हैनों पर एक है थार्डड नेशन की कंप्यूटर जो थे हमारे इंटी उसमें फैंप सकते हैं कि कंप्यूटर जो कि मेश इतने बड़े होते हैं जो पहले कुछ इस तरीकी ये होते थे जिसमें मौनीटर ऊपर होता था आप चोटे होंगे तो आपने ये यह पहुंद पहले के चंप्प्योटर जो है गेम वगरा खेलने के लिए फेमस हुए थै और इसी में ही एटेच्चनी चीबड था इसी में ही डचनी द्सलिए मइं कीबड होता था और वह लोगर मैं इसी में ही है को होता था बीटममा उस और यह सिसे यह हमारा माउस रहता था और यह अलग्रें कर रहते थे लो कि अधिर रहते देशी इस्पीकर समया रहे है वह एक तो यह अटेश वाल सिष्टम जिसमें पूरे सारे पार्ट से तरीके सकते हैं इक वोडी में रहते थे थे आपका थड़ जनेशन के दा जिसमें जहां भी ले जाएंगे पूरा जा है कंवेर एक साथ ही जाता था जैसे आज की समय हखारों की संक्या में इए चिप में हखाजारों की संक्या मंए I.C. को के Haoic को फिर्ट को मैं समाहिद कर दिया अब इक चिप में सबोस किजिए अगर 察क्षित की अगर इसकी टाकत तो अगर इसमें यह एक प्रॉसेसर हणा एक सी कर बनाए इसमें एक आईशी की ताकत है लेकिन अगर सबुचिए एक वी एलसाइए वाला प्रोसेसर जो है यह हजार वैरी लार्ज स्केल मतलब बहुत अधिक मात्रा में इंटेग्रेशन मतलब यह को मिलाकर एक प्रोसेसर बनाए गया था अगजित में हजार अच डूबी ताकत पूम कर दिया गया जिससे की Poker बढ़ लगी और कंप्यूटर का साइधी बहुत चुटा हो गया के लिए अब बात करते है इसकी देड़ की तो बिटा यह अभी भी चल रहा है ऐसा नहीं कि फॉर्ट जनेशन को कंप्यूटर निकाल लिए आपका उननेस्तों पच्छतर से लेके तिल डेट यह अभी भी चल रहा है समझाएं जी मतलब आज कल आपको फॉर्ट जनेशन का कंप्यूटर देखने को मिल जाते जैसे कि मैंने बताया अगर आपके पास किसी का कंप्यूटर पहले का पढ़ा हुआ है अगर उसकी स्कॉल है तोड़ी स्पीड होको सकता कंप्युटर हो अगली बात करते हैं फुसको याद करनी गश्राइवर तusing की हंग किस तरी कि याद करते हैं ओकिस तरीक है उनको फिस तरीयों कि प्रौसेश्र याद करेंगे या इसको भी पताएंगे तो हम करता कर तो ऐ बात करता है जारित लिए है कि इव तो देने roz पर जरू जल कि यह था आप शिटम यह है स्ट है कि न मतलई जैसे की थर्शन की एसी को अधिक मातरा हम मिला कि पोड़्व जनरेशन के एक बना जिया गया था अब सी तरीके से व्ह कुछ और भी यह जाएधा मात्रा में I-C घुम्ला कर एक और प्रोसेसर बना गया दिया गया जिसका भूलते है यू-l-s-i technology के दौरा एक प्रोसेसर बनाया गया था इसमें भी माइक्रो असर्यूज भूआ है फोर्ट जनेरेशन फोफ जनेरेशन में भी और फैसर्ट जनेरेशन में में द अब्टरालार्ज समझ रहे ना बहुत से भी जादा बहुत हुज मात्रा में अल्टरालार्ज कि स्केल हैं इन्टीग्रेशन कि सम्झागे चीज इंटे ग्रिशन इस चीज़ का ध्यान रखें थोड़ा ठीक है अब इसकी डेट क्या रहेगी डेट का मतलब क्या अब इनका तो अभी हाल फिलाइज में तो यह कंप्यूटर आई हुए तो इसका मतलब यह डेट है तिल डेट टू स्ट्रम बना आगे यही आपका चलेगा और यही चल रहा है आज का में आप कंप्यूटर खरीदने जेंगे तो फिप्ट जन का मुटर या फोर्ट जनिशन का कम्पूटर यह लेंगे तो समझ लीजिए एक फिर से कि फिर्ट जनेरेशन के कंप्यूटर की डेट होती है 1901 से 1904 और वेक्यूम ट्यूब का यूज किया गया था जो देट है 1905 से 1904 तक थर्ड जनेरेशन में चैनल इक्रते हैं कर बढ़ा है समयच कर दिया गया बहुत सारी सी को लाकर इक चिप समयच कर दिया इस चिप को नाम देगे दिया गया क्या प्रोसेटर नाम देगे दिया और यह वी ईकालट से integration technology की द्वारा बनी थी ठीक है उसकी डेड़ आप क्यों लिखी हुई है फिर्फ जनरेशन के कंप्यूटर में क्या हुआ एक चिप बनाएगी मतलब इसी का अपर वर्तन मतलब इसकी speed को और बढ़ाएगा और बैट आप इसी की मात्रा बढ़ा दी गई तो प्रोसेसर का इसको टेक्नलोजी का नाम दे दिया गया अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटिएशन के लिए तो आप याद करते हैं इसको समझने की बारी है कि भाई इसको याद कर से करते हैं पर आपको इतना याद रखना है वी टी आई कि ये शuing वी टी आई काषा भी आज़ा है वी टी आए मतला फस्त वैक्यूम टूब टांजिश्टर और इस फर्जनेशन में वैक्यूम टूब सेक्न जैनेशन में टांजिश्टर जैने सिथ चाहिंए और मैं और वोगे आधे हैं फोर जया देए पहले वईलाइस के लिटर्व अच्छे नोचांव से भी बहुत अल्ट्र बहूत तो बहुत टो बैड़र इस्किल इंडोना प्रॉसेश अगर था था बसगी यह वैली लाइज इसकी में था यह अद्रल लजे कि स्थापको या याद रखना है है त्रिक में है डी यहां दखना एक फूर्स जनरेशन में में अब वेक्यूम ट्यूसेकंट टैने हैं में टांजिटर थर्ट जनरेशन में कि है आई सी प्लियर चलिए बात करता हो इनकी डेट कैसी आत रखेंगे विटाए बस आपको क्या नहीं में जैसे में आप उसे फर्स जनरीशन के पूछ रहुंच प्मोंस फर्स जनरेशन की बता ही तो फर्स जनरीशन की डेट में आपको लिए 13 जोड़ना त्री को एड कर देना ती और एक चार बतलब 112 से लेकर 1904 टक क्लिए सेके डेनेशन का बताईए तीन दोग पांच से लेके 1974 तक याद किया तो हम आपको क्या करना है आपको त्री करना है जो यह आपको जनेशन कूछी जाए औसमें आपको करना है और फॉर जनेशन में में 4-3-7-1975 तलेकर मनला 4-3-7 और 5 लगा दिन है इसलिए स्चार देट अभी भी चलन रहा आपको फोर्ज जनरेशन पिस अभी मिल जाते तो फेले बात करते हैं फ़र जनरेशन में तीन और एक चार म大家好 कि निससोई स्टियो тоб Lions लेकर न्यास उन्य क्षोटतर तक फोट घ्रस तक और पिछटनिशन की साथ फोट गनेशन की बात Business न्यास-ट, सब्सक्राइब करें तो तो देट से लेके फ्यूचर तक अभी भी चला और पविश्च में चलेगा तो बढ़ा आप लोग लिए टॉपिक बहुत आज का और हमने आप कुछ बहुत बहुत तरीके समझाया उमेद आपको समय में तो आगया होगा लेकिन एक बार रिवीजन कर आपको साथ सो बीज या हाई कॉलिटी में जाके देखिए और आपको एच्टी दिखेगा क्लियर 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 करते हैं लाइक और शेर जरूर कीजिए लाइक शेर करोगे तो आप लोगों को और अच्छे ते और ज्यादा वीडियो मिलेंगी जितना आप लाइक आपकी लाइक और शेर कियां किते हैं हमारी वीडियो की कैसी होगकर हमारे क्यों आप की आप लैक करने से लाइक और शेर कर ने सी आति है हमारे लाइक Grammar हमारे नर्जी वर्ड़ी समझ रहे हैं टोटल एनरजी हमारी एनरजी इस एकवल चैनल के लाइक और बाकी चीश्याप समझ सकते हैं तो आपको उम्मीद आपको हमारे टॉपिक समय में आ गया हुआ अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग हमारे नीचे आकर कमें कमेंट कीजी अबक मि हम हंपो चीज का जवाब देंगे नच्ट वीधियो को हर टॉपिक लेकर वीडियो बिनाएंगे और हा एक चीज और आपको कई भी चीस पूछना हो कोई भी चीज का टॉपिक चाहिए के लिए और हमारे कमन आधूश कमेंट को सटयूश को